तो यार फार्म पे हूँ, लगभग एक दिन के बाद आप लोगों को अपने फार्म के बारे में आज बताना चाह रहा हूँ। बढ़िया है, कोई दिक्कत नहीं, सब कुछ बढ़िया चल रहा है। यहाँ पे हमने भूसा मंगाया, एक्चुअली हमारे जो हमने 6000 में भूसा अपने गांव में खरीदा था, 25 या 24 तारीख से खिला रहे थे हम लोग, और अभी भी वहां से भूसा आ रहा है यहाँ पे जो बोरे में देख रहे हो, और वहां पे अभी भी भूसा है, लेकिन हम लोग थोड़ा पहले से महंगा और होगा शायद, इस वजह से सोचकर कुछ भूसा हम लोग यहाँ पे मंगवाए हैं। आज कितने का आया ये टोटल भूसा और कितना है उसके बारे में आज पूरा video में बताऊंगा, और अपने फार्म में क्या हालात चल रहा है यहाँ पे देख पा रहे हो, सब खा पी के बैठ गई। आज धुले भी नहीं है और हमारा थोड़ा सा ये धुलना बाकी रह गया है, लेकिन मुश्किल है इसको भी धुलना क्योंकि आज काफी लेट हो गया ये भूसा आने की वजह से। तो आज इसी पे बात चलेगी कि भूसा कितने का आया और फार्म पे क्या हालात है, किसका दूध क्या बढ़ा और क्या क्या खिला रहा हूँ, क्योंकि थोड़ा चेंज हुआ है। हम लोग मक्का भी लेकर आए हैं आज भूसे के साथ में, गाड़ी पे आप मंगवा लिए, और थोड़ा सा चुन्नी मंगाए हैं जो काफी बढ़िया क्वालिटी का है, लेकिन इतना बढ़िया चुन्नी अगर मिल जाए ना तो मजा आ जाएगा, लेकिन मिल ही नहीं रहा है। हमारा एरिया ही थोड़ा सा पता नहीं क्यों ऐसे मिल नहीं है, कोई बड़ा मिल होता तो जरूर मिलता, लेकिन नहीं मिल रहा है। तो हमारे चैनल पे फर्स्ट टाइम है तो हमारे चैनल को Subscribe करें, साथ में बेल आइकन भी दबाएं ताकि आपको इस तरह का video का नोटिफिकेशन मिलता रहे। गाय की बात कर लें तो पहले चल रहा था सेम वैसा ही है, अभी भी कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन दो गाय के साथ थोड़ा प्रॉब्लम आया, पता नहीं क्या हुआ। मुझे ऐसा लग रहा था कि जैसे कि हम लोग धुआं कर रहे थे बीच में या फिर साइड में यहाँ पे, तो धुआं करने का जो राख बचता है वो रात में लगता है दो तीन गाय खा ली, इसके वजह से खाना वो कम खा रही थी। हम लोग समझ रहे थे कि पता नहीं क्यों फीवर भी नहीं है, आखिर खाना क्यों कम खा रही है। काफी टेंशन हुआ, तब पता चला कि राख में से थोड़ा बहुत खा ली, राख खाने की वजह से खाना कम हो गया। फिर माइंड में ये हुआ कि भूसे में कुछ जो हम लोग बोरी में भूसा लेके आ रहे थे तो वहां पे कहीं भूसे से तो नहीं खा ली, भूसे के अंदर भी एक दो ढेला मतलब पत्थर ईंट वाला मट्टी वाला भर ले रहे थे भूटन भाई, हमारे भूटन भाई वहां पे देख पा रहे हो, तो उसकी वजह से तो कहीं मट्टी खाने की वजह से तो नहीं है, लेकिन समझ में ये आया कि राख खाली है कैमरे में जब हम लोग देखे। फिर उसके बाद हम लोग धुआं यहाँ पे कर रहे हैं, तो आज यहाँ पे करेंगे ताकि यहाँ तक गाय नहीं पहुंचे और बढ़िया चले। सभी गाय जैसे कि बड़ी वाली गाय देख पा रहे हो वहां पे, ये जो हमने लास्ट में खरीदी है थर्टी थ्री थाउजेंड में मात्र, तो इनका दोनों टाइम का दूध लगभग चौदह लीटर समथिंग है, जो कि अभी हमारे पास जो दलिया आया है आज से थोड़ा दूध और इंक्रीज किया है। और दूसरा दूध में बढ़िया एक ओ गाय है जो हमने मंडी से खरीदी थी, लगभग उसका भी बारह से चौदह लीटर के बीच में। और ये दो, ये एक गाय जो हमने बताया था कि पैर में इसका थोड़ा दिक्कत हुआ है पिछले बार, और एक शीतल का, तो इसको दिक्कत होने की वजह से थोड़ा दूध कम हुआ। और मुझे लगता है कि राख मट्टी खाने में तो ये आगे है गाय, ये गाय जरूर कहीं ना कहीं मट्टी खाई थी, इस वजह से थोड़ा खाना कम हुआ था, लेकिन अभी बढ़िया चल रहा है। उस गाय का भी दूध बढ़िया है, बछिया भी यहाँ पे आप देख पा रहे हो, बछिया का एक जनवरी का पैदाइश है, तो आप समझ लो कि आज जितना तारीख है उतना दिन हो चुका है। उसका मार्च में पैदाइश है, तो उसका समझ लो कि इधर कितना दिन हुआ है। तो इस बार इस बच्चे को हम लोग इस तरफ करके खिला रहे हैं ताकि जल्दी से ग्रोथ हो और इसका सीमेंट जितना जल्दी हीट में आए और हम लोग एआई करें। फर्स्ट हीट छोड़कर दूसरे में करने का प्लान है। बच्चे को हम लोग सेम वही चोकर वगैरह खिला रहे हैं। एक्चुअली किसी कंपनी का फीड मिल नहीं पा रहा है हमारे यहाँ इस एरिया में, इस वजह से बहुत सारे लोग बोले थे बच्चे को क्या खिलाते हैं, बच्चा कितना ग्रोथ कर रहा है, तो बच्चे का कोई खास है नहीं, इस वजह से video नहीं बना पा रहा हूँ।
एक्चुअली एक्टिव बढ़िया रहता, बच्चिया तो काफ़ी बढ़िया क्वालिटी का है। हर video में आपने इसको देखा है और बहुत सारे लोगों ने बोला था कि बढ़िया बच्चिया है। तो ये है अपना फार्म का ये स्थिति है। फार्म में कोई किसी तरह का दिक्कत नहीं है। भुटन भाई हमारे यहाँ पे देख रहे हैं, गोबर साफ कर रहे हैं। बहुत सारे लोगों ने कमेंट किया था पिछले बार कि इनको हाथ से मत उठाने दीजिए। भुटन, आप ये बताइए हमको, आप इंसल्टी करवाते हैं, आपको कुदाल ला के दिया गया है ना, कुदारी से उठाने दिया गया है कि नहीं? तो आप कुदार से क्यों नहीं उठाते हैं, आप हाथ से क्यों उठाते हैं?
हो गया।
हो गया। अरे तो कुदाल से क्यों नहीं उठाते हैं?
हो ना गया
अरे हो गया तो तू इंसल्टी करा भी था ना कि हाथ भूटन भाई का खराब हो जाएगा। दिखाई तो हाथ दिखाई इधर, खराब हो गया, दिखाई तो खराब नहीं हुआ है।
हाँ खराब हो गया।
इधर देखिए, इधर आप हमको इंसल्टी करवा के रख दिए महाराज। उस दिन आप गोबर उठाते हैं, आपको हम कुदार ला के दिए हैं ना, प्लास्टिक वाला ला के दिए हैं हल्का, आ एगो लोहे का फावड़ी बना के दिए हैं वहां पे, आप देख पा रहे हो गाय के सामने।
हाँ खुदा तो का हो गया हो गया नहीं है।
अब हो तो गया, लेकिन हाथ से क्यों उठाते हैं, इसका जवाब दीजिए हमको।
तो हाथ से कपड़ा उठेगा ना टप्पा में।
कुदारी से नहीं उठेगा तो काहे आप हाथ से उठाते हैं?
उठेगा का है नहीं? हल्का होता है चालीस के कचरा उठाएँगे।
अब हाथ खराब हो जाएगा तब, बीमार पड़ जाइएगा तब, हाथ नहीं खराब होगा?
हाँ खराब होता है। हम्म हम्म हाथ खराब होता
हाँ, कितना दिन से हाथ से उठाते हैं?
है। बहुत दिन से।
जमाने से। ग्लव्स ला के दें एगो ग्लव्स, ग्लव्स भी होगा घर में, पहले आया था हम लोग के पास, एक लाए थे हम लोग ग्लव्स पहनने वाला, हाथ में यहाँ से इसे पहन लीजिएगा, प्लास्टिक का रहता है, रबड़ का।
कैसे कैसे रबड़ वाला है वो तो हो जाएगा।
हाँ, तो उसे उठ जाएगा, तो रखल है वो वाला काहे नहीं पहनते हैं?
हम्म। तो लेकर आइए।
है घरवा में, चलिए निकाल के देते हैं।
कहाँ पर है?
तो अगला बार उसी से पहन करिएगा कि हाथे से करिएगा?
वो तो जगह हाथ लगा के के।
और एगो खींचे वाला लाए हुए हैं तब वो उससे भी नहीं खींचते हैं।
तू तो खुदाई ना है।
और कुदारी और खींच के नहीं उठाए वाला है,
तो उधर खुदाई ना तो खुदाई से उठ जाए पूरा भारी बहुत है वो।
और लोहा वाला भरी का भारी है तो थोड़ा भारी तो रहेगा ना, जब उस भारी रहेगा तब ना खिंचाएगा, ज़्यादा हल्का रहेगा तो स्टील वाला मिलता नहीं है भूटान हम लोग की तरफ, नहीं तो वही ला देते हैं। हाथ खराब नहीं ना हुआ है?
ना बहुत भारी होता है वो।
हाथ घटा गया है एकदम।
वो लोहा है ना
हाथ से आराम होता है कि कुदारी से?
हाथ से।
हाथ से। इंसल्टी मतलब करवाना है,
हाथ से जल्दी उठता है जल्दी जल्दी।
जल्दी जल्दी उठ जाता है। तो यार ऐसा नहीं है कि हम भूटन का ख्याल नहीं रखते, भूटन का बहुत ख्याल रखते हैं यार, लेकिन क्या करें, भूटन की आदत सी है। अब जल्दी जल्दी बोल रहे हैं कि इससे उठता है, हम कुदाल भी है इनके पास और फावड़ी भी है जिससे खींचकर ये निकालते हैं। तो ये गाय थोड़ा डिस्चार्ज करिए आज, देखिए
यहाँ पर है यहाँ पर दो जगह है।
ये देखो तो थोड़ा डिस्चार्ज की है, अभी करेगी, अभी हीट में नहीं आई है। और कोई नई वाली भी गाय नहीं हीट में आई है। ये देखिए, ये हमारा फावड़ा है, ये हमने लोहे का बनवा रखा है। और ये भूटन भाई के लिए बिल्कुल हल्का वाला कुदाल ला के रखे हैं, ये देखो, इसी से वो उठाते हैं। और पतला वाला जो हो जाता है ना, उसको हाथ से ही उठाना पड़ता है। तो हम भूसे के बारे में भी बात करना है आपसे, और हम चुन्नी भी दिखाने वाले हैं आपको, जो हमने राहड़ चुन्नी लाया है।
काफ़ी बढ़िया क्वालिटी का है। ये देखो राहड़ चुन्नी, काफ़ी बढ़िया राहड़ चुन्नी है। तो ये खिला रहे हैं हम लोग, एक्चुअली थोड़ा सा ही मिला, तीस के जी पाँच सौ ग्राम था, तो इस वजह से थोड़ा ही मिला। बहुत जगह ट्राई कर रहा हूँ लेकिन मिल नहीं पा रहा है। और भूसे की जैसे कि बात करें तो काफ़ी बढ़िया क्वालिटी का हम लोगों को भूसा मिला है। यहाँ पे आप देख पा रहे हो, अगर मैं इसको हाथ से निकालूँ, ये देखो, तो कुछ गेहूं का है और कुछ जई का है। ये भूसा जो मिला है हम लोग को, कुछ गेहूं का और जई का। कैसे रुपए केजी मिला, अगर किसी को चाहिए तो हमारे छोटा भाई video में नंबर देगा आपको अपने चैनल पे, क्योंकि मैं अगर देता हूं तो बहुत सारे ऐसे लोग जुड़े हैं जो बहुत बाहर के होंगे और वो बेचारा परेशान हो जाएगा, क्योंकि वो अगर परेशान हो जाएगा और इतना भूसा है नहीं कि ऑल ओवर बिहार में वो पहुँचा है। अभी बहुत सारा जगह पहुँचाता तो है, लेकिन मैं पूछा भी नहीं हूँ video में नंबर डालने के लिए। एक्चुअली हम लोगों को आठ रुपये दस पैसे लाकर दिया है यहाँ पे गिराकर, और ये पूरा भूसा जो देख पा रहे हो टोटल, ये समथिंग तीन हजार के जी यानी तीन टन तीस कुंटल इतना है, साठ बोरी है ये टोटल भांगा जो देख पा रहे हो साठ भांगा है। किसी किसी भांगे में थोड़ा बहुत खराब भूसा आया है, यहाँ पे आप देख पा रहे हो, ये देखो थोड़ा सा उस भूसे के मुताबिक इसमें थोड़ा सा कमी है। तो उन्होंने बोला है कि भैया अगर आपकी गाय नहीं खाती है तो आप रिटर्न कर सकते हैं, मैं ले लूँगा, आप बगल के हैं, उनका व्यवहार भी काफ़ी बढ़िया है, तो कोई दिक्कत नहीं है। भूसा इस वजह से मंगाना, मंगाने का कारण क्या हो गया कि मान लिया जाए अभी वहाँ लगभग दस दिन का भूसा हमारे पास ये वाला जो बोरी से लाकर खिला रहे थे, लगभग दस दिन का बोरी का भूसा वहाँ पे एक्स्ट्रा होगा, एक्स्ट्रा होगा दस दिन का, मात्र दस दिन का भूसा है। तो हम लोग सोचे कि पहले से मंगा लेते हैं। और हमारे यहाँ जो बोलते हैं ना कि बारिश अब नहीं होगी, हथिया गुजर जाने के बाद बारिश खत्म हो जाता है, तो उसी तरह प्लान यही था कि हथिया गुजरने के बाद हम लोग भूसा मंगा लेंगे। यहाँ पे जो आप भूसा अभी डाल रहे हैं, सोच रहे होंगे नाद में का गाय नहीं खाई है, तो ऐसा नहीं है। हुआ ये कि थोड़ा सा भूसा जब ये गाड़ी में ला रहे थे तो भूसा गिर गया था, आधा बोरी था, तो हमने सोचा इसको डाल देते हैं और थोड़ा साइलेज मिक्स कर देते हैं। इस वजह से मिक्स कर दिए कि जिसको मन होगा जब चाहेगी वो खा लेगी आकर। और फार्म का हालात जैसे कि मैंने बताया कि सब कुछ सही है। जैसे ही हम लोग दाना बनाते हैं, ट्रांजेक्शन फीड का हो या फिर अपना मिल्किंग का का हो, दाना अगर हम लोग बनाएंगे तो ज़रूर आप लोगों को video बना के दिखाएंगे, क्योंकि ट्रांजेक्शन फीड हम लोगों को बहुत इंपॉर्टेंट था। प्रीमिक्स उसी तरह से खिला रहे हैं। दलिया और मक्का जो आया है, मक्का खल कुछ मंगवाए हैं, अगर कोशिश करते हैं अगर ट्रांजैक्शन बनाएं तो ज़रूर आप लोगों को video देंगे। और कोशिश में ये है कि ज़्यादा क्वांटिटी में मिले ताकि सभी को, सभी, सभी के लिए इजी हो जाए और सभी को, सभी गाय को खिला पाऊँ। उम्मीद करता हूँ ये छोटा सा video आप लोगों को पसंद आया होगा। Thanks for watching.